नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है अशिम और आपने ट्यून किया है डिटी आइस फार यू यूटूब चैनल तो दोस्तो आज हम बात करेंगे बांगलादेश की पहला चेटलाइट के बारे में जिसका नाम है बंगो बंदु वान तो दोस्तो आईए वीडियो को देखते हैं तो दोस्तो आज सम जी सटलाइट के बारे में बात करेंगे वह है बंगो बंदु वान जो की बंगलादेश का पहला चेटलाइट है तो दोस्तो ये सटलाइट आते है 119 डिग्री इस पर ये सटलाइट बीडी ऑन नामसे भी जाना जाता है दोस्तो बात करें इसका launching date तो दोस्तो BD-1 Falcon 9 rocket की मदद से 11 में को space पे उसका जो position है उस पर चला गया दोस्तो इसका जो weight है वो है 3700 kg और दोस्तो इस satellite का launch किया है Space X Agency और दोस्तो इस satellite का खाजबत एई है इस में 40 transponder आते है 14 C-band का transponder है और 26 Q-band का transponder है और दोस्तो इस satellite को 11 में को कानाडी Space Center Florida से launch किया गया था और दोस्तो अभी इस satellite को चला रहा है बंगलादेश Communication Satellite Company Limited और दोस्तो जिस station से ये satellite operate हो रहा है उस station का नाम है बेत बुनिया Ground Station जो की गाजीपूर में है तो दोस्तो बात अरते है इसका coverage में आपकी बंगलादेश Communication Satellite Company & Limited इसका अभी भी official कोई coverage में published नहीं किया इसलिए आपको में इस में आपको दिखाता हूँ जो की Appaster 7 का है दोस्तो आपaster 7 का जो चैनल अभी चाल रहा है ये पूरा बंगलादेश का चैनल चाल रहा है इसलिए में आपको इस में आप दिखा रहा हूँ क्योंकि ऐसे ही आपको उस coverage में आपे दिखने को मिल जाएगा क्योंकि जो Appaster का सबी चैनल है वो सब BD1 पर shift होने बाला है इसलिए BD1 का satellite coverage में आप ऐसी दिखने को मिलेगा और दोस्तो बात करें इस satellite का अच्छी बात की तो दोस्तो इस satellite के खाश बात यह है जो channel 9 है जो IPL टेलिकस्ट करता है और जो माजरंगा टीबी है ये ICC का event जो सब्सक्राइब करता है और बीडी नेशनल जो कि बांगलादेश का नेशनल टेलिविशन है वो भी इस पर shift होने वाला है जो कि आप दो फूट डिश पर क्योवेंड एलेंड में लागा कर देख सकते हैं इसलिए ये satellite बांगलादेश के लिए खाश होने वाला है और उसके स अगली वीडियो में तक के लिए गुड़ बाई दोस्तों अगर इस वीडियो आप अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और उसके साथ चैनल भी सस्क्राइब कर दीजिए और सस्क्राइब करने के बाद एक बेल्ट आइकोन आपको नजर में आएगा उसको भ दीजिए क्योंकि हम जब वीडियो अपलोड करते हैं सबसे पहले उस वीडियो को आप दख सकते हैं